हेलो दोस्तों नमस्कार, Omy Tech चैनल के माध्यम से जितने भी EPS 95 पेंशनर्स हैं आप सबका स्वागत है। दोस्तों EPS 95 पेंशनर्स के लिए ईपीएस राष्ट्रीय संघर्ष समिति यानी कि एनएसी की तरफ से एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट सामने निकल के आ रहा है, जिसे मैं आप लोगों के साथ में एज ए वीडियो के माध्यम से साझा करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं, आपको सामने दिखाई दे रहा है कि पत्रांक है, मेमो में दिनांक यहाँ पे कुछ लिखा नहीं गया है। और प्रकाशनार्थ देखो, पेंशनर्स के आंदोलन को गति देने हेतु कार्यकारिणी का पुनर्गठन किया गया है। इस कार्यकारिणी का जो पुनर्गठन किया जा रहा है, ये क्या चीज़ें हैं, सारी की सारी जानकारी इसी पत्र के माध्यम से मैं आपको और इस वीडियो के माध्यम से मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं। देखिए, माह January EPS 95 राष्ट्रीय संघर्ष समिति कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के अंतर्गत सरकारी व निजी क्षेत्र के पेंशनर्स की न्यूनतम pension सात हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति महीने के महंगाई भत्ता तथा मुफ्त चिकित्सा सुविधा मुहैया कराने की मांग पूरी करने हेतु पिछले पाँच वर्षों से देश भर में संघर्षरत है। समिति का प्रतिनिधि मंडल पूर्व में दो बार प्रधानमंत्री से तथा वित्त मंत्री, श्रम मंत्री सहित अनेकों मंत्रियों और सांसदों से मिलकर ज्ञापन देकर अपनी समस्या से अवगत करा चुका है, परंतु अभी तक कोई परिणाम नहीं निकला है। साथ ही लखनऊ में अधिवेशन की अनुमति न मिलने से पेंशनर्स में ज़्यादा रोष है, रोष बढ़ता ही जा रहा है। इसको दृष्टिगत रखते हुए आंदोलन को प्रभावी बनाकर मांगे मंजूर कराने के लिए समिति ने उत्तर प्रदेश की कार्यकारिणी का पुनर्गठन कर निम्नलिखित समिति नवगठित की है। आइए देख लेते हैं कि जो नवगठित समिति है वो उसमें कौन क्या है, ये सारी चीज़ें इसमें लिखा गया है। तो नंबर एक, उपाध्यक्ष के रूप में श्री प्रदीप कुमार श्रीवास्तव जी हैं। दूसरा है कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में श्री चंद्रभान सिंह जी हैं और मुख्य समन्वयक के रूप में जो मुख्यालय के श्री राजीव भटनागर जी हैं। उपाध्यक्ष सर्वश्री कौशल किशोर चतुर्वेदी जी तथा विवेकानंद त्रिपाठी जी हैं, रामसेवक गुप्ता, पीसी मिश्रा जी। महामंत्री के रूप में श्री राजशेखर नागर जी हैं। संगठन मंत्री सर्वश्री अवनी राय जी, पी के श्रीवास्तव जी, गुरु प्रसाद पांडे और राम बाबू गुप्ता जी। आगे जो समन्वय श्री जयगुरु सिंह परिहार जी, मीडिया प्रभारी श्री दिलीप कुमार पांडे जी हैं। संयुक्त मंत्री सर्वश्री कृपा शंकर शुक्ला, देवेंद्र कुमार सिंह, चंद्रशेखर पाठक, चंदन सॉरी वंदन सिंह और उपमंत्री श्री अमरनाथ चौरसिया जी हैं। ग्यारहवें नंबर में कोषाध्यक्ष श्री गिरेंद्र सिंह जी हैं। बारह संरक्षक श्री कमलेश्वर श्रीवास्तव जी हैं। तो ये आप लोगों ने देख लिया है। वीडियो को मैं यहीं पे स्टॉप करके अगले वीडियो में जो इसका आगे का भाग है वो मैं आपको दिखा दूंगा।
तो दोस्तों, आप हमें बताएं कि जो नई समिति का गठन किया जा रहा है, वह समिति का जो गठन किया जा रहा है वो कितना लाभदायी हो सकता है। हालांकि EPS 95 पेंशनरों को pension दिलाने के लिए एनएसी की टीम ने नई समिति का गठन करते हुए और एक नया ही कार्यकाल, एक नया ही प्रभावी तरीके से अपना एक संगठन बना रही है, ताकि EPS EPS 95 पेंशनरों को pension की रकम को दिलाया जा सके। तो दोस्तों, अभी के लिए यही बहुत ही महत्वपूर्ण खबर था जिसे मैं आप लोगों तक साझा करना चाहता था। दोस्तों, चलिए मिलते हैं किसी नए वीडियो में और नए अपडेट में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।